सो हेलो दोस्तों वालकम बेक टू माई यूटूब चैनल सुरज पटेल एजुकेशन में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूँ सभी इस्टुट काफी दीन से मेरे से एक ही कमेंट कर रहे थे सर आइडियल कप नोटिस लाने वाला है तो दोस्तों आपका इंतजार हो गया है खतम इदर देखें मुंबई उनिवर्सिटी के तरब से जो हमारे इंसिटुट ओफ डिजीटल एंड ओपन लेंडिंग आइडियल है उन्होंने भी अपना नोटिस गाइडलाइन जारी कर दिया है और यह गाइडलाइन दोस्तों सही बोलने जाओ ना काफी काफी जादा इंपोर्टन है जो दोस्तों इसको इसकीप करकर के देखोगे तो यह वीडियो कुछ समझ में नहीं आने वाला अब भी इदा से चले जाओ क्योंग कि दोस्तों इसमें असाइमेंट प्रोगेक्ट के बात होने वाली है साती साती तर आपको दिख़ रहा होगा कि repeater के इस बारे में भी बात करने वाला हो detail बात करते हैं तो चली हम start to end हम पूरे point पे discussion करेंगे तो यार इसी तरीके के लिए हम ऐसा इसलिए आपको कहता हूँ कि जितने नए दोस इस समय मेरे साथ जुरे हुए वीडियो देख रहे हैं यार प्लीज आप चैनल को subscribe कर तो सबसे पहली बात जो बताई है वो यह बताई है कि आइडियल के तरफ से जो exam conduct करवाया जाएगा वो mcq-based exam होगा ठीक है वो भी online more होगा ठीक है मतलब online तरीके से exam लिया जाएगा आप सभी student का देन उसके बाद दोस्तों अभी भी बोल रहे हैं यार वीडियो को प्रोजेक वायवा ठीक है अगर जिन ंच्ज दूडेकर का प्र brack प्रोजेक्ट वायवा नहीं हुआ है उनका प्रेक्टिकल एक्जाम और प्रोजेक्ट वायवा लिया जहेगा आइडियल लेने वाला है वह कंड़क करवाने वाला वह बताने वाला लेकिन याद रगना यह जो प्रोजेक्ष वाईवा है ना कि कौन से इस्ट्रीम के लिए अवैलेबल है तो यह IT CS और MCA course के जो student है सिरीप और सिरीप उनके लिए है और आप लोगों का दोस्तों जो exam है वो 15 September 2020 onward conduct करवाया जाएगा और जो other time table हर जो detail है दोस्तों आप लोगों को जल से जल आपको Mumbai University की जो website है उसके ओपर available हो जाएगा और आपको टेंसल नेनी की जुरत नहीं है आपका जो स सब मैं अपने इस चैनल पर देने वाला हो तो आप सिरीव हो सिरीव इस चैनल को support कीजिए बस और इसके लावा मैं को भी और कुछ नहीं चीजिए आप support कीजिए आपका साथ मेरे लिए काफी important है चैनल को subscribe करना देन उसके बाद जितने भी repeater है और जो backlog के student है दोस्तों उन 25 सेक्टेंबर 2020 ओनवर्ड ठीक है and the detailed timetable and instruction मतलब कहने का दोस्तों यह है कि जो repeater हो backlog के student है F.Y.S.Y.K. विकुम जो इदर मैंने course आपको बता दिया आप लोगों का दोस्तों exam 25 सेक्टेंबर से conduct करवाया जाएगा और आप लोगों का भी detailed timetable instruction आप लोगों का भी website www.mu.se.ideal पर बता दिया जाएगा upload कर दिया जाएगा और आप लोगों का भी detail मैं मेरे channel पर दे दूँगा आपको tencel लेने की जरुवत नहीं है बस channel को follow करके रख लीजिए then उसके बाद जो काफी ज़्यादा important है final year के जो under graduation के student है और या जो post graduation के student है ठीके part 2 के जो final year के है अब उनके बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों तो क्या है उनके लिए point 1 इधर important है ideal will be conducted online examination for the final year phrase and repeater student admitted at the tyba tyb com tybacit same 6 and tybac computers दोस्तों अब जो मैं यह course के नाम ले रहा हूँ सिर्फ in course का exam based on mcqs based exam होने वाला है ठीके आपका exam कप conduct करवाये जाएगा 3 October 2020 दोस्तों याद अगना यह जो course का मैंने नाम लिया हुआ है सिर्फ in course का exam conduct करवाये जाएगा 3 October 2020 अब जो मैं course का नाम लेने वाला उनका exam date repeater student admitted ed ma part 2, ma education part 2, mcom part 2, msc max IT, cs part 2, mca sem 6 course of ideal, sorry the online examination will be fully based on mcqs type question ठीके और आप लोगों का exam 8 October 2020 मतलब जो मैंने इदर दोस्तों आपको याद रखना कि इदर जो मैंने course के नाम लिया है आप लोगों का भी online exam होगा mcqs type question होंगे और आप लोगों का भी exam 8 October 2020 में conduct करवाया जाएगा और other detail time table instruction regarding आपको wait करना है जो ideal का जो website है उसके उपर detail दे दिया जाएगा यह हर point में कह जा रहा है देन दोस्तों उसके नीचे अब सबसे ज़्यादा जो important है FI और SY के student काफी time से यार मुझे message कर रहे तो definitely Mumbai University ideal ने यह जो भी इन्होंने इदर mention किया thank you so much क्योंकि यह जितने भी student उनके यह जो problem वो solve हो जाएंगे अब देखिए इदर क्या है instruction for fresh student admitted and various course of ideal ठीक है admitted year 2019 and 20 ideal will be conducted online examination for the fresh student admitted and the FI and SY BA, BCOM, BSC computer, fresher and repeater student of MCOM part 1, MA, education part 1, MA, MCOM part 1, MSC, MES, ITS, MA, ठीक है सब part 1 की बात है यह जितने भी course दिया हुआ मतलब कहने का कि जो first year, second year and जो part 1 के student है BCOM, BMA, sorry BCOM, BCOM, MA, यह जितने भी course के student है जिनका काफी time से confusion था सर हमारा examination कैसे होगा, हमारा examination कैसे लेने वाले तो ideal ने आपके भी problem solve कर दिया, क्या कर दिया है देख लीजिए the online examination will be fully based on MCQS type, मतलब कि FYSY के भी student का जो exam है और जो MCOM part 1 का exam है, जो बोला हुआ था 120 दिन के बाद लेने वाले है, उनका exam भी MCQS based ही होने वाला है and we will held on November 2020 और आप लोगों का exam दोस्तों अभी ने November के मंत में होने वाला है, मतलब आप लोगों का detail हर एक चीज बहुत जल से जल आएगा और आप लोगों का time table हर एक चीज बहुत जल से जल release कर दिया जाएगा, तो आप FYSY और MCOM के student, मतलब part 1 के MCOM, MSC के student, आप घबराईए मत, आप लोगों का November में exam conduct करवाया जाएगा, वो भी online exam conduct करवाया जाएगा, MC कुछ टाइप exam ही conduct करवाया जाएगा और हर detail, हर एक चीज आपको इसी website पे मिल जाएगा, www.me.ac.uk, जो ideal का website है, और मैं बोलता है, आपको कहीं और जाने की भी जरूत नहीं है, मेरे इस channel को subscribe करके रखिए, मही detail आप लोगों को provide करवाएगा, don't worry, ठीक है, हमें समय student को support करते हो, तो इस समय क्यों नहीं करूँग है, अभी skip मत किजिए, और important point बाकी है, तो pattern of online examination, उन्होंने इधर बता दिया हुआ है, कि आपका जो paper होगा, वो 50 marks का paper होगा, उसमें question आएंगे 25, और हर question आपको 2 mark provide करेंगे, ठीक है, देखिए, Mumbai University ने जो release किया था, वो 50-60 question आएंगे, 50 question attend करने का होगा, एक-एक marks एक-ए question होगा, लेकिन जितने भी ideal, college student की बात नहीं है, ideal के जितने भी student है, याद अगना, कि आपका 50 marks का question है, मतब 50 marks के होगे, आपके paper 25 question आएगा, और जो भी होगा, दो marks का होगा, और आपका examination, जो time होगा, वो एक घंटे का ही होगा, ज्यादा घंटे का नहीं होगा, और आपको study material है, आप जो question bank मांग रहे थे, तो दोस्तों आपको जो भी question है, वो आपको जो ideal ने books provide किया हुआ है, उस box, मतब उस books से ही आएंगे, out of syllabus नहीं आएंगे, आपके पास जो ideal का books है, आपको सिर्फ उसी को prefer करना है, आपको हर एक चीज उसी में से दे दिया जाएगा, और paper will be uploaded, website variation, मता आपका कोई paper किस तरीके से होगा, उसका model क्या होगा, वो बहुत से जल से जल आपको website पे मिल जाएगा, साथी साथ, आप लोगों को जो mock test है, मता exam देने के पहले कि MCQ exam किस तरीके से conduct करवाया जाएगा, वो आपको mock test बहुत जल से जल provide करवाया जाएगा, इन आपको हमेशा मिल जाएगा, तो please यार आप मेरे channel को support कीजिए, मुझे support कीजिए, वादा रा मैं आपको support करूँगा, thank you so much दोस्तों, फिर से मिलूँगा next video में, जब तक के लिए, bye bye